दिल्ली में 50 दिनों से ज़्यादा हो गए किसान आंदोलन चल रहा है। इस बीच एपीएमसी की समस्याओं का मुद्दा भी अभी गर्म हो गया है। हमारे साथ हैं कन्फेडरेशन आफ आल इंडिया ट्रेडर्स के राष्ट्रीय महामंत्री Praveen Khandelwal साहब। सर, स्वागत है आपका। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि इस वक्त जो किसान आंदोलन चल रहा है उसकी भूमिका को लेकर आप किस तरह से देख रहे
देखिए, मोटे तौर पर काफ़ी 11-12 दौर की बातचीत के बाद जो सरकार ने अब उनको जो विकल्प दिया है कि डेढ़ साल तक के लिए हम इसको स्थगित करेंगे और एक जॉइंट कमेटी बनाई जाएगी जिसमें किसान के भी लोग होंगे और सरकार के अधिकारी भी होंगे। मैं समझता हूँ कि इससे बढ़िया विकल्प दूसरा मिल नहीं सकता। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए हमने अपने किसान मित्रों से यह आग्रह किया है कि वो सरकार के इस प्रस्ताव को मंजूर करें। अगर वो अभी मंजूर नहीं करते हैं तो शायद देश में एक ऐसा मैसेज जा सकता है कि किसान समस्या का हल नहीं चाहते हैं, किसान चाहते हैं कि प्रॉब्लम बनी रहे। ऐसी कोई धारणा देश का आम किसान नहीं चाहता है। तो हम चाहते हैं कि ये एक बातचीत का रास्ता खुले और जैसा किसान के नेता कह रहे थे कि इस बिल पर कोई चर्चा नहीं हुई, कोई बातचीत नहीं हुई, तो अगर सरकार डेढ़ साल के लिए स्थगित करती है तो पूरी चर्चा का एक विषय मिल जाएगा। और इसमें हमने ये भी सरकार को कहा है, कृषि मंत्री जी को कहा है, वाणिज्य मंत्री जी को कहा है जो वार्ता में साथ में है, कि ये मसला ये मसला केवल किसानों का नहीं है। इस मसले से लगभग सवा करोड़ व्यापारी जो चार करोड़ लोगों को रोजगार देते हैं और लगभग 20-25 लाख करोड़ रुपए का सालाना टर्नओवर करते हैं, वो भी इसके साथ में जुड़े हैं। तो किसान यदि सरकार के फार्मूले को मानते हैं और इस विषय में कोई भी ज्वाइंट कमेटी बनती है तो व्यापारियों को भी उस कमेटी में लिया जाना चाहिए, जिससे कि जो भी सारे पक्ष कृषि से जुड़े हैं उन सबका हित सुरक्षित रह सके और हम एक अच्छा कृषि वातावरण इस देश में बना सकें।
हैं? सर, आप देश भर के व्यापारियों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और एपीएमसी की समस्याओं को जिस तरह से कीर्ति राणा जी ने उठाया है वो काफ़ी लंबे समय से अभी पेंडिंग पड़ी है। आप कितना गंभीर मानते हैं कि अगर एपीएमसी एपीएमसी की समस्याओं का समाधान नहीं हुआ तो उसका परिणाम किस तरह का होगा आने वाले समय में?
देखिए, पहले मैं आपको बताऊं कि देश में जो भी एपीएमसी हैं, लगभग सवा करोड़ व्यापारी उसके अंदर काम कर रहे हैं, जैसा मैंने आपको पहले बताया। तो सवा करोड़ व्यापारी जिस बड़ी संख्या में रोजगार दे रहे हैं, और एपीएमसी को लेकर के जब कानून तो बन गया, लेकिन कानून के बाद जो कानून के नियम बनने चाहिए थे वो नियम स्पष्ट नहीं है। महाराष्ट्र में कुछ अलग नियम है, कर्नाटक में कुछ अलग नियम है, दिल्ली के अंदर कुछ अलग नियम है। तो अब क्योंकि देश एक एक कर एक व्यवस्था में चल रहा है, सरकार की भी सारी कोशिश है कि पूरा देश एक पॉलिसी से चलना चाहिए, तो हमारा मानना है कि एक बार एपीएमसी के जो का, वर्तमान कानून है, एपीएमसी का स्वरूप क्या होगा, एपीएमसी में कौन व्यापारी आएंगे, कौन नहीं आएंगे, कौन एपीएमसी के बाहर रहेगा, अभी इन सारी बातों को लेकर के बेहद असमंजस है। तो लिहाजा हम सरकार से बातचीत भी करेंगे। मैं स्वयं कृषि मंत्री से और वाणिज्य मंत्री दोनों से बात करूंगा कि एपीएमसी और उससे जुड़े सभी कानूनों पर एक बार नए सिरे से रिव्यू हो, जो स्टेक होल्डर्स हैं उन सबकी बात को सुना जाए कि वास्तव में एपीएमसी में कितना किसान आता है और कितना नहीं आता।
ऐसे अनेक विषय हैं जिस पर सर्वानुमति बनाने की ज़रूरत है और हम उम्मीद करेंगे कि सरकार निश्चित रूप से हमारी बात को स्वीकार करेगी और एपीएमसी को लेकर के एक रिव्यू होगा और वास्तव में एपीएमसी की सही और ठीक तरीके से उसकी व्याख्या की जाए, जिससे कि एपीएमसी में काम करने वाले व्यापारी, उनका व्यापार बढ़े, सरकार का राजस्व बढ़े और हर व्यक्ति को लाभ हो।
सर, आपने एक मुद्दा यहाँ पर उपस्थित किया था कि एपीएमसी की जो जो समस्याएं हैं, उसके जो गंभीर मुद्दे हैं, उनको लेकर सरकार से अभी तक पूरी तरह स्पष्ट तौर पर कोई बात या मुद्दा वहां पर नहीं उठाया गया है। आप इसके लिए किसे जिम्मेदार मानते हैं? क्या एपीएमसी के जो फेडरेशंस हैं, जो संगठन हैं, वो इस मुद्दे को नहीं सही उठा पा रहे हैं या सरकार सही ढंग से इस बात को सुनना नहीं चाहती?
देखिए, ना तो सरकार दोषी है इसके लिए, ना हमारे व्यापारी दोषी है। हो क्या रहा है, जैसा मैंने आपको बताया, महाराष्ट्र में अलग तरीके का एपीएमसी है, तमिलनाडु में अलग तरीके का, हर राज्य में अलग तरीके का एपीएमसी है। तो हर राज्य का जो व्यापारी एपीएमसी में उसकी समस्या डिफरेंट है। तो इस सारी अलग अलग समस्याओं ने मिलकर के इस पूरे मुद्दे के ऊपर एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया है। तो लिहाजा सबसे पहले एक ज़रूरत है कि एपीएमसी पर एक वाइट पेपर बनाया जाए। ऐसा आग्रह हमने श्री कीर्ति राणा से किया है, उनके नेतृत्व में एक वाइट पेपर बनेगा और उस वाइट पेपर को लेकर के पहले हम सरकार को देंगे, हम व्यापारियों के बीच में उस उस वाइट पेपर को ले जाएंगे, ताकि व्यापारियों और सरकार के बीच में जो कन्फ्यूज़न है, ये कन्फ्यूज़न पहले दूर हो, पहले समझ में आए कि सरकार एपीएमसी के द्वारा क्या करना चाहती है, व्यापारी एपीएमसी के द्वारा क्या करना चाहते हैं। तो मुझे लगता है कि काफ़ी समस्या का समाधान इसमें हो सकता है, क्योंकि कृषि इस समय प्रधानमंत्री जी की पहली प्राथमिकता में है और हम सब लोग कृषि व्यापार से जुड़े हैं, तो निश्चित रूप से इसका समाधान निकलेगा।
किसान आंदोलन कर रहे हैं, क्या अब ऐसे वक्त में आपको लगता है कि ये एपीएमसी का मुद्दा उठाना बेहद जरूरी है, क्योंकि सरकार इस वक्त पसोपेश में है और निश्चित तौर पर किसानों के, किसान कानून के, के साथ साथ एपीएमसी के जो कानून है उनमें सुधार की गुंजाइश हो सकती है इस दौरान?
देखिए, सरकार तीन कानून लेकर के आई, उसका मूल मंतव्य ये था कि सरकार देश के कृषि क्षेत्र को व्यवस्थित करना चाहती है। और एपीएमसी क्या है? एपीएमसी भी तो कृषि क्षेत्र से जुड़ा हुआ ही है। आज आपने मान लीजिए कृषि क्षेत्र को जो किसानों से संबंधित है वो तो आपने व्यवस्थित कर दिया, लेकिन उसके बाद उस, उसकी फसल का मार्केट तक पहुंचना, मार्केट के सप्लाई चेन के जरिए आम कंज्यूमर तक आना, वो भी तो उतना ही ज़रूरी है। तो हमारा ये कहना है कि कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कृषि क्षेत्र के ऊपर पूरे पर चर्चा होनी चाहिए, पूरे पर विकास की बात जानी चाहिए। और उसके लिए ये, ये मैं समझता हूँ बेहद उपयुक्त समय है जब सरकार न केवल एपीएमसी, कृषि से जुड़े और भी जो कानून है, एक बार उनकी भी समीक्षा हो जाए तो मैं समझता हूँ कि एक डेढ़ साल बाद जैसा सरकार ने कहा है, देश में कृषि का, कृषि से संबंधित आइटमों का व्यापार करने का बड़ा स्कोप होगा और यहाँ तक होगा कि देश की कृषि उपज को हम दूसरे देशों के अंदर भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
आपने एक चैलेंजिंग बात आपने कही कि अगले दो सालों में जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं जैसे फ्लिपकार्ट और दूसरी ऑनलाइन कंपनियां हैं, उनका बस्ता गोल हो जाएगा। आखिर क्या क्या आधार रहेगा इसका कि वाकई दो साल में क्या ये हो सकता है कि भारत की अपनी जो कंपनियां हैं या जो यहाँ पर ट्रेडिशनल बिजनेस है वो कन्वर्ट होकर ऑनलाइन बिजनेस में आगे ग्रो करेंगे और इस तरह की ई कॉमर्स कंपनियों का अंत हो जाएगा?
देखिए, मैं दो बातें इसमें कह रहा हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि व्यापारियों का अपना पोर्टल भारत ई मार्केट वो कैट बहुत जल्दी लॉन्च करने जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि उस पोर्टल पर जो भी हमारे व्यापारियों की दुकानें बनेंगी उनसे कोई हम शुल्क नहीं लेंगे। इसके अलावा जो भी वहाँ पर कारोबार होगा उस पर भी हम उनसे कोई पैसा नहीं लेंगे। जबकि ये जो बड़ी जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं ये पाँच प्रतिशत से लेकर के चालीस प्रतिशत तक का कमीशन लेती हैं, तो वो नहीं होगा। दूसरा, सरकार के साथ ई कॉमर्स पॉलिसी को लेकर के, एफडीआई पॉलिसी के प्रेस नोट टू को लेकर के हम लगातार चर्चा कर रहे हैं। परसों भी हमारी वाणिज्य मंत्री श्री पीयूष गोयल के साथ कैट के डेलीगेशन की एक लंबी चर्चा हुई है, सारे अधिकारी भी मौजूद थे। और जब वो ई कॉमर्स पॉलिसी और प्रेस नोट आ जाएगा तो वर्तमान में जो ई कॉमर्स कंपनियां अपनी मनमानी कर रही हैं वो मनमानी नहीं कर पाएंगी। अगर वो मनमानी नहीं कर पाएंगी, डिस्काउंट नहीं दे पाएंगी, प्रीडेटरी प्राइसिंग नहीं कर पाएंगी, तो उनका जो बिजनेस मॉडल है वो अपने आप ही खत्म हो जाएगा। इसलिए या तो या तो उनको कानून की पालना करनी होगी, कानून की पालना करेंगे तो उनका बिजनेस मॉडल लॉस में है, तो भी उनको बिस्तर बिस्तर बंद करना पड़ेगा। अगर वो कानून की पालना नहीं करेंगी तो सरकार को हमने कहा है कि सरकार एक रेगुलेटर बनाए, तो फिर उनका बिस्तर गोल होगा। हमारा कोई विरोध किसी से नहीं है, हम ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया की ई कॉमर्स कंपनी हिंदुस्तान में आके व्यापार करें, हमारे व्यापारी को कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो बराबरी का होना चाहिए, बराबरी के स्तर का होना चाहिए। और जब वो बराबरी के स्तर का हो जाएगा तो आप स्वयं देखेंगे कि ये कंपनियां जितनी लागत से भी कम मूल्य पर माल बेचती हैं, स्टॉक पर इन्वेंट्री पर कंट्रोल करती हैं, एक्सक्लूसिव सेल करती हैं, वो सब अपने आप बंद हो जाएगी। तो मुझे लगता है ठीक हो जाएगा मामला।
आपने सुझाव दिया है पूरे देश भर के व्यापारियों को कैट के प्रतिनिधित्व में एकजुट करने के लिए, इसके पीछे किस तरह की मंशा है और किस तरह की प्लानिंग है, आने वाली योजना किस तरह की है कि ताकि ताकि सारे देश भर के जो व्यापारी हैं एक कन्फेडरेशन के अंदर आए और उनकी समस्याएं साझा तौर पर एक जगह रखी जाए।
देखिए, व्यापारी तो आज भी एक ही झंडे के तले हैं, कन्फेडरेशन आफ आल इंडिया ट्रेडर्स के। देश के लगभग चालीस हजार व्यापारिक संगठन और आठ करोड़ व्यापारी कैट के झंडे के तले काम कर रहे हैं। क्योंकि अपना देश बड़ा विशाल है तो संभव है कि कुछ जगह के व्यापारी शायद अपनी तकलीफों को असरदार तरीके से नहीं रख पा रहे होंगे। उसके लिए हम एक योजना बना रहे हैं कि हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हम एक नोडल एक नोडल अपना अधिकारी बनाएंगे जो व्यापारी होगा, वो उस डिस्ट्रिक्ट के तमाम से संपर्क करेगा और उसकी समस्या यदि राज्य सरकार के साथ में तो हम उसके साथ सॉल्व करेंगे और केंद्र सरकार के साथ में तो उनके साथ सॉल्व करेंगे।
आ, सर, सरकार इस दौरान की जो मोदी सरकार है पिछले छः सात सालों से और इसके पहले जो मनमोहन सरकार, यूपीए की सरकार थी, ये दोनों सरकारों के कामकाज को आप खासकर एपीएमसी की समस्याओं को लेकर और एपीएमसी कानून को लेकर आप किस नज़रिए से देखते हैं? क्या पिछली सरकार और इस सरकार में कोई अंतर है कि इन्होंने व्यापक तरीके से इन समस्याओं को दूर करने का प्रयास किया हो?
देखिए, मैं इतना कह सकता हूँ कि पिछली सरकारों ने जो चीज़ों को वो अपने तरीके से लेते गए, उन्होंने ध्यान नहीं दिया, उसकी वजह से आज ये सब सारी समस्या हमारे सामने खड़ी हो रही है। जब एपीएमसी कानून बनाया था उस वक्त हमारे व्यापारियों ने अनेक प्रतिवेदन दिए, लेकिन उनसे बातचीत नहीं करी गई। अगर उसी वक्त बातचीत की जाती होती तो आज ये स्थिति ना आती। तो पिछली सरकारें, और जहाँ तक तीन बार हमारे कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी आए हैं और उन्होंने स्पष्ट रूप से ये कहा कि देश का जो छोटा व्यापारी है वो मजबूत होना चाहिए, और जो कुछ चीज़ें हमने उनके सामने रखी सरकार ने वो स्वीकार भी की है। तो निश्चित रूप से एक बड़ा अंतर है पिछली सरकारों में और मोदी सरकार के अंदर। और यहाँ हमें लगता है कि अगर हम चीज़ों को सही परिप्रेक्ष्य में हम रखेंगे तो कुछ चीज़ों पर तो हम निश्चित रूप से सफलता पा सकते हैं, और कुछ चीज़ों के लिए हमें संघर्ष करना पड़ेगा तो हम संघर्ष करेंगे।
आखिरी दो सवाल सर, कैट की भूमिका को लेकर आप कितने आश्वस्त हैं, आने वाले समय में क्या भूमिका रहेगी खासकर मुंबई महाराष्ट्र को लेकर?
देखिए, कैट की भूमिका पहले से भी महत्वपूर्ण थी और आने वाले समय में, क्योंकि बहुत दो साल के अंदर पूरे देश के व्यापार का चरित्र बदल जाएगा, कैट उसके साथ अंतरंगता से जुड़ी हुई है, तो निश्चित रूप से कैट पूरे देश में एक बड़ा रोल देगी। जहाँ तक मुंबई महाराष्ट्र का सवाल है, मुंबई में हमारी बहुत सशक्त टीम है। अभी परसों ही मुंबई के अंदर हमारी तीन मीटिंगें वहाँ पर होने वाली हैं। तो लोग जो अलग अलग हैं वो जुड़ रहे हैं और अब लोगों में लग रहा है कि भाई हमारी बातों को कहने का कोई मंच है, लिहाजा लोग बड़ी तादाद में जुड़ रहे हैं। आम व्यापारी की बात कर रहा हूँ मैं, संगठन तो जुड़ा ही थे, आम व्यापारी भी अब कैट के साथ जुड़ रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में कैट बहुत बड़ी भूमिका इस देश की अर्थव्यवस्था को बदलने में निभाने वाला है।
सर आखिरी सवाल, आपने कहा कि किसान आंदोलन है उसको खत्म कराने में आप कैट जो है एक अहम भूमिका निभा रही है, सरकार से वार्तालाप भी कर रही है और किसानों का जो मुद्दा है वो भी सुन रही है। आपको क्या लगता है कि क्या किसानों को आंदोलन खत्म कर देना चाहिए इसलिए कि सरकार जो कानून बना रहा है वो सही है, उसे वापस नहीं लिया जाना चाहिए?
देखिए, सरकार ने ग्यारह बारह दौर की बातचीत के बाद ये समझा कि शायद कहीं ना कहीं कानून बनाने में कोई खामियां रह गई होंगी, तो सरकार ने तीनों कानूनों को स्थगित करने का प्रस्ताव रखा, यानी कि डेढ़ वर्ष डेढ़ वर्ष तक ये कानून देश में नहीं लागू होंगे। और उसके लिए सरकार ने पार्टनरशिप के आधार पर एक जॉइंट कमेटी बनाने की बात कही है, जिसके अंदर किसान भी होंगे, सरकार के अधिकारी भी होंगे, और हमने भी वाणिज्य मंत्री को कहा है कि स्टेक होल्डर के रूप में हमें भी होना चाहिए। तो डेढ़ वर्ष का डेढ़ वर्ष का समय मुझे लगता है कि बहुत है, क्योंकि आज फौरी कानून की ज़रूरत नहीं है, आज देश की कृषि व्यवस्था को समझने की ज़रूरत है। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि 75 सालों के अंदर किसान आज भी त, हर तरीके की सब्सिडी पाने के बाद भी नुकसान की खेती क्यों कर रहा है और उसकी नुकसान की खेती को लाभ की खेती में कैसे बदला जाए। तो अगर ज्वाइंट कमेटी बनती है तो हम सब मिलकर के सरकार को सुझाव देंगे, सरकार को रास्ते बताएंगे, जो व्यापारियों के स्तर पर करना होगा वो हम करेंगे। किसान को लाभ की खेती होना चाहिए, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है। तरीका उसका सिस्टमेटिक होगा, बातचीत के द्वारा होगा, तो मैं समझता हूँ कि ये अच्छा होगा। इसीलिए हमने अपने सभी किसान मित्रों से कहा है कि ये एक सही समय है, सरकार ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश ये दिखाने की करी है कि वो समस्या का हल करना चाहती है। अब अगर किसान इसको नहीं मानेंगे तो चाहे किसानों का मंतव्य ना भी हो तो भी पूरे देश में एक मैसेज आएगा कि किसान अड़ियल है। हमारे देश का किसान कभी भी अड़ियल नहीं है। तो एक किसानों का परसेप्शन ठीक रहे और समस्याओं का समाधान हो, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि किसान अब अपनी जिद छोड़ करके सरकार के साथ बातचीत में शामिल हो। डेढ़ साल के अंदर हम नए सिरे से न केवल तीनों कृषि कानूनों पर बल्कि कृषि से जुड़े हर क्षेत्र पर व्यापक अध्ययन करने के बाद इन कानूनों में जो बदलाव लाने हैं सरकार उसके लिए तैयार। सरकार कह रही है क्लॉज बाई क्लॉज हमको बता दो, तो हम सरकार को क्लॉज बाई क्लॉज बताएंगे कि इस क्लॉज में ये जोड़ दो, ये ये घटा दो। तो मैं समझता हूँ इससे समस्या का हल हो सकता है।
कोई आखिरी संदेश सर अपने व्यापारी बंधुओं को देना चाहेंगे, कैट के सदस्यों को देना चाहेंगे?
देखिए, मैं केवल देश भर के व्यापारियों से ये कहना चाहता हूँ कि व्यापार बदलाव के दौर में है, अब वो पुराने सिस्टम का व्यापार नहीं चलेगा। हम लोगों को अपने व्यापार को अपग्रेड करना होगा, मॉडर्नाइज करना होगा। अपनी फिजिकल दुकानों के अलावा हमें ई कॉमर्स पर भी अपनी दुकान बनानी होगी। बदलते व्यापार को हमें समझना होगा, उसको आज समझ करके यदि हम आज से अपने व्यापार को उस व्यवस्था में लाएंगे तो दो साल में जब चीज़ें अमल अमल होंगी तो हम पहले से ही वहाँ पर मौजूद होंगे। अगर हम ऐसा कर पाने में सफल नहीं हुए तो जो बड़ी कंपनियां ऑलरेडी सेटल्ड हैं वो कहीं ना कहीं हमारे व्यापार पर कब्जा करेंगी, जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा और देश एक बार फिर ईस्ट इंडिया कंपनी के चंगुल में जा सकता है। और हमने ये तय किया कि हम किसी भी कीमत पर देश को अब ईस्ट इंडिया कंपनी के चंगुल में जाने नहीं देंगे। उसके लिए कैट ने पूरे देश में एक हज़ार सम्मेलन करने की योजना बनाई है।
आगामी 8, 9, 10 फरवरी को नागपुर के अंदर देश के सभी व्यापारी नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक हो रही है और उसमें हम आगे इन सारे विषयों पर अपनी रणनीति स्पष्ट करेंगे, कैसे काम आगे चलेगा।
बहुत बहुत थैंक यू सर. जैसा कि आपने देखा कि कैट के राष्ट्रीय महामंत्री Praveen Khandelwal जी किसान कानून और एपीएमसी के कानून और उनकी समस्याओं को लेकर, व्यापारियों की भूमिका को लेकर और सरकार की भूमिका को लेकर, नीतियों को लेकर, उसमें सुधार को लेकर हमारे तमाम सवालों का जवाब दे रहे थे। हम उम्मीद करते हैं कि कैट की भूमिका निश्चित तौर पर पूरे देश के व्यापारियों के हित में लागू होगी और सरकार भी इस पर गंभीरता से ध्यान देगी। कैमरामैन रविचंद के साथ मैं Sudhir Sharma, TV1 India, Navi Mumbai.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।